नमस्कार, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय योग विभाग आपका स्वागत करता है। आज आपके साथ मैं नीता व मेरे साथ भावना बिष्ट मेरी सहयोगी हैं, जो आज डेमोस्ट्रेशन दिखा रही है। आसनों के क्रम में आज का जो हमारा अभ्यास रहेगा वह सामान्य योगाभ्यास रहेंगे। जो भी अभ्यास हम करेंगे उसमें बैठकर किए जाने वाले, खड़े होकर किए जाने वाले व पेट के बल लेटकर तथा पीठ के बल लेटकर किए जाने वाले सभी सामान्य अभ्यास रहेंगे। इससे पूर्व हमने प्रारंभिक अभ्यासों को किया था, जिसमें हमने जॉइंट्स फ्लेक्सिबिलिटी स्ट्रेंथनिंग के ऊपर ध्यान दिया, परंतु आज के जो अभ्यास रहेंगे वह सामान्य अभ्यास है। तो सबसे पहले हम आएँगे वज्रासन में बैठे हुए, घुटनों के बल खड़े हो जाएँगे। जो अभ्यास रहेगा वह मार्जारी आसन का रहेगा। घुटनों में हल्की दूरी बनाकर रखें कंधों के बराबर, जिससे कि आप सामान्य स्थिति में घुटनों के बल खड़े हो सकें। धीरे से शरीर को कमर से मोड़ते हुए आगे की ओर लेकर आएँ। पैरों को अपनी जगह स्थिर रखें, सीधा रखें। कंधों के ठीक सीधे दोनों हाथों को स्थिर करें। श्वास भरते हुए आपको अपनी कमर को नीचे की ओर दबाते हुए कंधों को पीछे की ओर उठाना है तथा ऊपर की ओर देखने का प्रयास करना है। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए कमर को ऊपर की ओर उठाएँगे। कंधों का दबाव आग झुकाव आगे की ओर, गर्दन नीचे की ओर, जिसमें आप अपने नाभि प्रदेश को देखेंगे श्वास छोड़ते हुए। पुनः श्वास भरते हुए ऊपर, कमर को नीचे की ओर दबाएँ। अधिकतम दबाने का प्रयास करें, कमर पर खिंचाव देते हुए। अधिक से अधिक ऊपर देखने का प्रयास करें। श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे कमर को ऊपर उठाएँगे। गर्दन पूरी नीचे की ओर, नाभि को देखने का प्रयास करेंगे। अभ्यास जारी रखें। जिन्हें सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम है, वे गर्दन का बहुत ज़्यादा मूवमेंट नीचे की ओर ना करें, सावधानी रखें। हो सकता है ऊपर की ओर देखने में भी उन्हें कठिनाई महसूस हो। सावधानी पूर्वक वे अभ्यास करें। जिन्हें घुटनों से संबंधित किसी प्रकार की समस्या है, वे इस अभ्यास को ना करें या पूरी सावधानी के साथ ही करें, क्योंकि घुटनों का दर्द बढ़ सकता है। इसमें पूरे शरीर का जो भार रहता है वह घुटनों पर, पैरों पर तथा हथेलियों पर रहता है। श्वास भरते हुए कमर को अधिकतम खींचें, श्वास छोड़ते हुए कमर को अधिकतम ऊपर की ओर उठाएँ। इसका नियमित अभ्यास कमर के लचीलेपन को बढ़ाता है। यह अभ्यास कंधों की जकड़न दूर करता है।
कुछ हद तक यह अभ्यास फेफड़ों की कार्यक्षमता को बढ़ाता है। जब आप श्वास ऊपर की ओर भरते हैं तो फेफड़ों का विस्तार होता है, रिबकेज पर पूरा खिंचाव पड़ता है। अभ्यास को पाँच से दस बार आप कर सकते हैं। वह पुनः सामने की ओर देखते हुए फिर से वज्रासन की स्थिति में आएँगे। यदि आपने कमर को अधिकतम खिंचाव दिया तो हो सकता है आपकी कमर में हल्का फुल्का दर्द आप महसूस करें। श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाएँ। श्वास छोड़ते हुए कमर से आगे झुकेंगे, परंतु पैर आपकी इसी स्थिति में रहेंगे। शशांकासन का अभ्यास करेंगे। जिन्हें गंभीर कटी रोग हैं, वे आगे झुकने वाले अभ्यास को बहुत ज़्यादा खिंचाव देकर ना करें, सावधानी पूर्वक करें। यह अभ्यास कमर की शिथिलता के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है, मानसिक शांति प्रदान करता है। शशांकासन का अभ्यास। जब कभी भी कमर में दर्द या खिंचाव महसूस होती है तो इस आसन में विश्राम की स्थिति में हम आ सकते हैं। जिन्हें उच्च रक्तचाप की बहुत ज़्यादा समस्या रहती है, वे इस अभ्यास को अवॉइड कर सकते हैं या सावधानी पूर्वक करें। स्लिप डिस्क से संबंधित, वर्टिगो से संबंधित यदि कोई समस्या आपको है, वर्टिगो की प्रॉब्लम है तो इस अभ्यास को ना करें। धीरे से वापस आएँगे। अगला अभ्यास, जिस प्रकार मार्जारी आसन में हम गए थे, दोनों पैरों में निश्चित दूरी बनाकर रखें। कमर से झुकते हुए कंधे के ठीक सीध में दोनों हाथों को स्थिर करें। हथेलियों को ज़मीन पर रखें। कमर व दोनों हाथ बिल्कुल सीधे रहेंगे। दोनों पैरों को बिल्कुल सीधा स्ट्रेट रखेंगे। सबसे पहले आपको अपने बाएँ पैर को उठाकर श्वास भरते हुए पीछे की ओर लेकर जाना है। सीधा करते हुए जितना अधिकतम आप ऊपर की ओर खींच सकते हैं जंघा से, और पैर को घुटने से मोड़कर सिर की ओर लाने का प्रयास करना है। पंजे का स्पर्श सिर से कराने का प्रयास, गर्दन को ऊपर की ओर उठाते हुए श्वास भरते हुए आपको यह क्रिया करनी है। श्वास छोड़ते हुए पैर को धीरे से मोड़कर छाती के पास लेकर आएँगे। नासिका से या माथे से लगाने का प्रयास करना है। पुनः श्वास भरते हुए फिर से पैर को खींचेंगे, ऊपर की ओर खींचते हुए सीधा करते हुए घुटने से मोड़ेंगे। जितना अधिकतम आप अपने पैर के अंगूठे को सिर से लगाने का प्रयास करेंगे। पुनः श्वास छोड़ते हुए धीरे से पैर को आगे की ओर मोड़कर लेकर आएँगे सिर के पास।
यह हमने दो चक्र किए, बाएँ पैर से धीरे से सामान्य स्थिति में आए, पैर को नीचे रखें व दूसरे पैर से भी इसका अभ्यास करेंगे। इसी प्रकार श्वास भरते हुए पैर को सिर की ओर लेकर जाएँ। अधिकतम जंघा को ऊपर की ओर खींचते हुए, पैरों को ऊपर की ओर खींचते हुए, श्वास छोड़ते हुए छाती के पास लगाएँ। आगे की ओर पैर को मोड़कर घुटने को माथे से लगाएँ। दूसरा चक्र पूरा करें इसी का। व्याघ्रासन का अभ्यास। जिन्हें मार्जारी आसन में जाने में सुविधा होती है, वे ही इसका अभ्यास करें जिन्हें घुटनों से संबंधित समस्या है, सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की, या फिर कंधों में बहुत ज़्यादा जकड़न है, तो वे इसका अभ्यास सावधानी पूर्वक करें। जिन्हें उच्च रक्तचाप की समस्या है, वे भी इस अभ्यास को सावधानी पूर्वक करें या किसी कुशल योग गुरु के मार्गदर्शन में ही अभ्यास करें यदि आप कर सकते हैं। धीरे से वापस आएँगे। यह अभ्यास कमर दर्द के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है, साइटिका के पेन के लिए, साइटिका की समस्या के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। धीरे से वज्रासन में बैठ जाएँ और पुनः यहाँ हम शशांकासन में विश्राम करेंगे। श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाएँ, कमर खींचकर श्वास छोड़ते हुए माथे को ज़मीन से लगाएँगे। बीच बीच में यदि आपके कमर में बहुत ज़्यादा खिंचाव होता है तो आप इस प्रकार शशांकासन में आ सकते हैं। धीरे से वापस आएँगे। यहीं से खड़े होकर किए जाने वाले अभ्यासों से पूर्व इसी सीरीज में हम करेंगे उष्ट्रासन का अभ्यास। धीरे से यहीं से दाईं ओर मुड़ जाएँ। आप यहीं से साइड पोस्चर देखेंगे अर्ध उष्ट्रासन के अभ्यास का। अभ्यास करने से पूर्व आपको सावधानी रखनी है, यदि आपको ऊंचाई से चक्कर आते हैं या आपको थायराइड की समस्या है तो इस अभ्यास को ना करें। जिन्हें फ्रोजन शोल्डर की दिक्कत है उन्हें कंधे में दर्द हो सकता है इस अभ्यास के दौरान। तो सबसे पहले कंधे की जॉइंट्स मूवमेंट करेंगे। जब थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाए तब आप इस अभ्यास को कर सकते हैं, परंतु सावधानी पूर्वक। सबसे पहले जो हम दिखाएँगे आपको अर्धउष्ट्रासन, तत्पश्चात पूर्ण उष्ट्रासन का अभ्यास दिखाएँगे। दोनों हाथों को श्वास भरते हुए कंधे के सामने की ओर फैलाएँ। धीरे से किसी एक हाथ को मोड़कर, किसी एक हाथ को मोड़कर पीछे लेकर जाएँ और उस पैर की एड़ी को पकड़ लें। यह अर्धउष्ट्रासन के अभ्यास है। इसमें हाथ ऊपर रहता है और गर्दन पीछे की ओर। यदि आपको कमर में दर्द महसूस हो रहा है तो आप यहीं तक जाएँ। यदि आपको लगता है आप अभ्यास कर सकते हैं, आपकी कमर हल्की लचीली है, कंधे हल्के लचीले हैं, तो धीरे से दूसरे हाथ को भी घुमाते हुए दूसरी एड़ी के ऊपर रखें। पैरों का दबाव आगे की ओर रहेगा, कंधों का दबाव पीछे पैरों की ओर रखें। गर्दन ढीली रहेगी। उष्ट्रासन का अभ्यास हृदय से संबंधित समस्या के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास होता है। यह हमारे फेफड़ों का विस्तार करता है, जिससे फेफड़ों की कार्यक्षमता बढ़ती है। साथ ही साथ कमर को लचीला बनाने वाला अभ्यास जंघाओं पर, पैरों की मांसपेशियों पर, कंधों की मांसपेशियों पर काफ़ी सकारात्मक प्रभाव डालता है। यह अभ्यास पाचन संस्थान को भी प्रभावित करता है। इस स्थिति में आप पाँच से दस सेकंड रुक सकते हैं। यदि अभ्यास अच्छा कर सकते हैं, लंबे समय से कर रहे हैं तो कुछ देर और रुक सकते हैं। सुविधानुसार धीरे से वापस आएँगे। एक एक हाथ को उसी प्रकार लेकर आएँ जिस प्रकार आप लेकर गए थे। कमर टाइट रखें, वापस आते हुए पुनः सामने की ओर चेहरा करते हुए बैठ जाएँ। और यहीं से अंतिम बार शशांकासन का अभ्यास करेंगे। दोनों एड़ियों के ऊपर बैठें। श्वास भरते हुए हाथों को उठाएँ, कमर को खींचते हुए श्वास छोड़कर शशांकासन में आएँगे। इस अभ्यास के बाद कमर में हल्का फुल्का दर्द यदि आपको महसूस होता है तो आप इस प्रकार शशांकासन में आएँगे। धीरे से वापस आएँ। खड़े होकर किए जाने वाले अभ्यासों में सबसे पहला आसन ताड़ासन का अभ्यास हम करेंगे। धीरे से श्वास भरते हुए आगे की ओर दोनों हाथों को सिर के ऊपर लेकर जाएँ। हथेलियाँ आमने सामने रहेंगी। दोनों हाथों की उंगलियों को लॉक करना है अच्छी प्रकार से। श्वास भरते हुए हथेलियों को पलटेंगे, ऊपर की ओर पलटते हुए शरीर को पूरा खींचकर पंजों के बल आएँगे, दोनों एड़ी ऊपर उठाते हुए। संतुलन बनाने का प्रयास करना है इस अभ्यास में। ध्यान रहे अभ्यास के दौरान घुटनों पर बहुत ज़्यादा दबाव ना डालें। श्वास भरते हुए शरीर को अधिकतम खींच कर रखें। अभ्यास के दौरान ही आप महसूस कर सकते हैं यह अभ्यास आपकी आंतों पर खिंचाव उत्पन्न करता है, उदर के निचले भाग पर, कमर पर खिंचाव उत्पन्न करके कमर की जकड़न दूर करता है यह अभ्यास। कंधों पर खिंचाव उत्पन्न करके कंधों को लचीला बनाता है।
यह अभ्यास उदर संस्थान से संबंधित समस्याओं के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है, जैसे कब्ज, एसिडिटी। धीरे से वापस आएँगे यहीं से, एड़ियों को ज़मीन पर लगाते हुए, हाथों को ढीला छोड़ते हुए और यहीं से खड़े होकर विश्राम की स्थिति में आएँगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी रखते हुए या तो आप हाथ को ढीला रख सकते हैं या आगे और पीछे की ओर बाँध कर भी रख सकते हैं, आँखें बंद रखेंगे। अभ्यास के साथ साथ यह जानना भी ज़रूरी है कि आप खड़े होकर किस प्रकार योगासन के बीच में विश्राम कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो इस अभ्यास को दो से तीन बार कर सकते हैं। यह अभ्यास शारीरिक और मानसिक संतुलन बनाता है। स्थिरता के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास था। धीरे से वापस आएँगे और यहीं से अगला अभ्यास त्रियक ताड़ासन का। दोनों पैरों में हल्की दूरी बनाकर रखेंगे। हल्की सी दूरी बनाकर रखनी है। कंधों से ज़्यादा पैरों को नहीं खोलना है। जिस प्रकार हम ताड़ासन में गए थे, उसी प्रकार दोनों हाथों को सिर के ऊपर खींचते हुए लेकर जाएँगे। हथेलियों को आपस में फंसाएँगे। फिंगर्स इंटरलॉक करते हुए हथेलियों को ऊपर की ओर घुमाएँ। शरीर को पूरा खींच कर रखेंगे, परंतु आपकी एड़ी ज़मीन से लगी हुई रहेगी। श्वास भरते हुए शरीर को खींचना है। बीच में श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर सीधे एक सीध में लेकर जाएँगे शरीर को खींचते हुए। ध्यान रहे, छाती बाहर की ओर रहेगी, दोनों हाथ सिर से लगे हुए रहेंगे। एक तरफ़ को झुकना नहीं है, कंधे को एक तरफ़ झुकाना नहीं है। पुनः श्वास भरते हुए बीच में आएँगे। यहीं से श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर इसी प्रकार शरीर को सीधा सामने की ओर रखते हुए एक तरफ़ जाएँगे। आपको कमर से दाईं व बाईं ओर झुककर अभ्यास करना है। श्वास भरते हुए बीच में आए। पुनः श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर झुकेंगे। पूरा खिंचाव हथेली की ओर दें। श्वास भरते हुए बीच में आए। यहीं से श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर शरीर के ऊपर हिस्से का पूरा खिंचाव बाहर की ओर देकर रखेंगे। धीरे से वापस आए। आप चाहें तो इस अभ्यास के चक्र को बढ़ा सकते हैं। यहीं से विश्राम की स्थिति में रहें।
अभ्यास के दौरान शरीर में संतुलन बनाना आवश्यक है। जब आप दाईं और बाईं ओर जाएँ, पैरों को बिल्कुल सीधा आप रखते हैं। आपको कुछ विशेष सावधानियाँ भी रखनी है कि आप शरीर को पूरा खींच कर रखें, अन्यथा नीचे गिरने गिरने की संभावना बढ़ जाती है। यह अभ्यास कमर की चर्बी को कम करने वाला अभ्यास है। साथ ही साथ कमर की मांसपेशियों को सबल बनाता है, लचीला बनाता है। यहीं से आसनों के क्रम में अगला अभ्यास करेंगे कटी चक्रासन का। पैरों में इसी प्रकार एक से दो फीट की दूरी बनाकर रखें। थोड़ा और खोलकर रखें पैरों को। श्वास भरते हुए दोनों हाथों को कंधे के बराबर फैलाएँगे बाहर की ओर। हथेलियाँ नीचे की ओर रख सकते हैं। श्वास भरते हुए आपको दोनों हाथों को बाहर की ओर खींचना है। श्वास छोड़ते हुए आप शरीर को एक तरफ़ लेकर जाएँगे। धीरे से दाएँ हाथ को बाएँ कंधे पर रखें और पूरे शरीर को बाईं ओर मोड़ें। पीछे दाएँ हाथ को घुमाकर पेट के पास लेकर आएँगे। पुनः श्वास भरते हुए बीच में आए। हाथों को इसी प्रकार सीधा फैलाएँ। श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर ट्विस्ट करें बॉडी। बाएँ हाथ को दाएँ कंधे की ओर। गर्दन आपकी पीछे की तरफ़ ही रहेगी, दाईं ओर बायां हाथ पीछे की ओर से पेट तक लाने का प्रयास करेंगे। इसी प्रकार रिदमिक वे में करेंगे, लयबद्धता के साथ श्वास का आना, हाथों को बीच में श्वास छोड़ते हुए फिर से ट्विस्ट करेंगे, फिर से चेंज करेंगे पोजीशन। फोर, श्वास छोड़ते जाएँ, घुटनों को सीधा रखें। फाइव, आप यह थोड़ा तेज़ी से भी अभ्यास कर सकते हैं। सिक्स, ध्यान रहे गर्दन का भी मूवमेंट आपके पीछे कंधे की ओर हो रहा है। सेवन, एट, श्वास छोड़ते हुए आपको पूरी बॉडी ट्विस्ट करनी है, धीरे से वापस आएँगे। यह अभ्यास कॉन्स्टिपेशन के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। कमर की चर्बी को कम करता है। कमर की जकड़न को दूर करने वाला अभ्यास है। जिन्हें गंभीर कटिवात की समस्या है, वे थोड़ा सावधानी पूर्वक इस अभ्यास को कर सकते हैं। यह अभ्यास हल्के फुल्के कमर दर्द में काफ़ी लाभकारी अभ्यास है। साथ ही साथ कंधों के जोड़ों को लचीला बनाता है यह अभ्यास।
शंख प्रक्षालन के दौरान जब आंतों की सफ़ाई की जाती है, शरीर की शुद्धिकरण की क्रियाओं में तो इस अभ्यास को शामिल किया जाता है, क्योंकि इसका दबाव उदर की मांसपेशियों पर पड़कर आंतों को और क्रियाशील करता है। धीरे से यहीं से हम अगला अभ्यास करेंगे त्रिकोणासन का। त्रिकोणासन की फाइनल पोजीशन में हम जाएँगे। दोनों पैरों में एक से दो फीट की दूरी बनाकर रखें। आप चाहें, यदि आप और बेहतर अभ्यास करना चाहते हैं तो आप दूरी को बढ़ा भी सकते हैं, परंतु प्रारंभिक स्थिति में आप इसी प्रकार करेंगे। दोनों हाथों को कंधों के समानांतर फैलाएँगे, जिस प्रकार कटी चक्रासन में आपने किया था। ध्यान रहे, आगे की ओर झुकने वाला अभ्यास है। यदि आपके पैर बहुत ज़्यादा कड़े हैं, लचीले कम हैं, तो आप धीरे धीरे अभ्यास करें, क्योंकि इसमें पैरों पर अधिकतम खिंचाव रहेगा। जिन्हें कमर दर्द की समस्या है वे आगे झुककर इस अभ्यास को अवॉइड कर सकते हैं, ना करें। आपको श्वास छोड़ते हुए अपने दाएँ हाथ से बाएँ पैर को, राइट हैंड से लेफ्ट लेग को पकड़ने का प्रयास करना है, स्पर्श कराने का प्रयास करना है और पूरा आगे की ओर झुकना है। और धीरे से ऊपर वाले हाथ को, बाएँ हाथ को देखेंगे। यहीं से श्वास भरते हुए बीच में आएँगे, सामने की ओर देखते हुए, श्वास छोड़ते हुए फिर से यहीं से बाएँ से दाएँ हाथ को, फिर से श्वास भरते हुए सामने देखेंगे और यहीं से झुकते हुए लगातार बाएँ से दाएँ ओर अभ्यास को जारी रखें। श्वास भरें, श्वास छोड़ते हुए पैरों पर, कमर पर पूरा खिंचाव दें। गर्दन का भी मूवमेंट आप इसी अनुसार करें, जो ऊपर वाला हाथ है उसको देखने का प्रयास लगातार करते रहें आठ से दस बार, या फिर आप इस अभ्यास को बढ़ाकर भी कर सकते हैं। आप चाहें तो पूरा उठकर ना करें, यहीं से ही हाथों को पलटते रहें। श्वास भरें, बीच में आए, श्वास छोड़ें, बाईं ओर जाएँ। यह अभ्यास पैरों की मांसपेशियों को लचीला बनाता है। यह अभ्यास नितंब की मांसपेशियों को, जोड़ों को लचीला बनाता है, परंतु जिन्हें साइटिका की प्रॉब्लम है वे इस अभ्यास को ना करें किसी भी कमर दर्द की समस्या में, क्योंकि दर्द और बढ़ सकता है। ये सभी आसन का प्रभाव हमारे उदर संस्थान पर पड़ता है, क्योंकि बार-बार एक असामान्य या सामान्य सा दबाव बार-बार पड़ता रहेगा उदर की मांसपेशियों पर, जिससे उदर की मांसपेशियों की मालिश होती है, क्रियाशीलता बढ़ती है। धीरे से वापस आएँगे यहीं से। पुनः हाथों को ढीला छोड़ते हुए विश्राम की स्थिति में दोनों हाथों को पकड़कर ढीला रखें, शरीर ढीला, कंधे ढीले, आँखें बंद। जो श्वास प्रश्वास तीव्र हो रही है उन्हें सामान्य होने दें।
यहीं से खड़े होकर अगला अभ्यास करेंगे। वृक्षासन का संतुलन वाला अभ्यास है। धीरे से आँखें खोलते हुए दोनों पैरों को पास में लेकर आएँ। ध्यान रहे, यदि संतुलन बनाने में असुविधा होती है तो आप दीवार के सहारे भी अभ्यास कर सकते हैं। धीरे से बाएँ पैर को मोड़कर दाईं जंघा के अंदर की तरफ़ जंघा मूल के पास रखने का प्रयास करें। जिस पैर पर आप खड़े रहेंगे, वह पैर बिल्कुल सीधा रखें। श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर जोड़ लें, सिर के ठीक ऊपर जोड़ लें। यह प्रारंभिक स्थिति है, यदि आप आसानी से संतुलन बना सकते हैं तो धीरे से कोहनियाँ मोड़ते हुए दोनों हाथों को छाती के ठीक सामने लेकर आएँ। प्रणामासन की स्थिति में नज़र आपके सामने किसी एक बिंदु पर रहेंगी। प्रारंभिक स्थिति में 10 से 15 सेकंड के लिए अभ्यास करें। धीरे धीरे समय अवधि को बढ़ाया जा सकता है। यह अभ्यास शारीरिक और मानसिक स्थिरता के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। धीरे से वापस आएँगे श्वास भरते हुए। दोनों हाथों को ऊपर की ओर खींचकर हाथों को विश्राम की स्थिति में लेकर आएँ। पैरों को विश्राम की स्थिति में लेकर आएँ। यही अभ्यास दूसरे पैर से भी उसी प्रकार करेंगे। ध्यान रहे, यह अभ्यास बाएँ पैर से करने के बाद दाएँ पैर से करें। यदि आप पैर को ज़्यादा ऊपर नहीं लेकर जा सकते हैं तो शुरुआत में आप घुटने के पास भी रख सकते हैं। संतुलन बनने लगे तो धीरे धीरे आप इसकी अंतिम स्थिति तक जाएँगे। और अच्छा संतुलन बनने लगे तो आप हाथों को छाती के आगे रखेंगे प्रणामासन की स्थिति में। यह अभ्यास पिंडली की मांसपेशियों को मज़बूत करता है। मानसिक स्थिरता के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। धीरे धीरे वापस आएँगे, हाथों को उसी प्रकार वापस लेकर आएँ, पैरों को वापस लेकर आएँ। आप चाहें तो विश्राम की स्थिति में भी आ सकते हैं। आपको पेट के बल इस प्रकार लेटना है। दोनों हाथ आपके पैरों के बगल में रहेंगे। माथा ज़मीन से लगा हुआ। अगला अभ्यास भुजंगासन का अभ्यास रहेगा। जिन्हें हर्निया की प्रॉब्लम है, या अल्सर की समस्या है, वे इस अभ्यास को ना करें। अन्यथा यह अभ्यास काफ़ी लाभकारी अभ्यास है। धीरे से ठुड्डी को ज़मीन से लगाएँ, चिन को ज़मीन से लगाते हुए दोनों हथेलियों को आगे की ओर लेकर आएँ। प्रारंभिक स्थिति में आप दोनों हथेलियों को कंधों के पास रखें। यदि आप इस प्रकार नहीं कर पा रहे हैं तो आप सुविधानुसार हाथों को थोड़ा बाहर, हथेलियों को या थोड़ा आगे रख सकते हैं। छाती उठाएँ, ध्यान रहे आपका उदर का निचला हिस्सा दोनों जंघाएँ ज़मीन से लगी हुई रहे। श्वास भरते हुए ऊपर जाते हैं और अंतिम स्थिति में श्वास छोड़ेंगे। यदि आप इस स्थिति में रुकते हैं तो सामान्य श्वास प्रश्वास करेंगे और धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस आते हैं। फिर से यही अभ्यास करेंगे। यदि आप आसानी से यह अभ्यास कर सकते हैं तो हाथों को, हथेलियों को थोड़ा पीछे की ओर रखें, छाती के दोनों तरफ़ रहेंगे सटे हुए। श्वास भरते हुए फिर से उसी क्रम में ठुड्डी उठाएँ, कंधों को पीछे की ओर खींचें, हथेलियों पर हल्का दबाव बनाकर रखें, पेट को उठाएँ, दोनों जंघाओं का दबाव ज़मीन की ओर रहेगा। इस प्रकार भुजंगासन का अभ्यास करेंगे। पीछे की ओर देखकर अधिकतम कमर को मोड़ने का प्रयास जितनी देर हो सकता है, पाँच से दस सेकेंड, पंद्रह सेकेंड, तीस सेकेंड इस स्थिति में रुकेंगे सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ। वापस आते हुए धीरे धीरे श्वास छोड़ें। यहीं से कमर को और लचीला बनाने के लिए इसी क्रम में जो थोड़ा सा गत्यात्मक रूप से अभ्यास है वे भी हम करके बताएँगे। धीरे से यहीं से श्वास भरते हुए एक फ्लो के साथ, रिदम के साथ, लयबद्धता के साथ ऊपर की ओर जाएँगे। उसी प्रकार भुजंगासन की स्थिति में श्वास भरते हुए ध्यान रहे, इसमें आप श्वास भरते हुए जा रहे हैं। श्वास छोड़ते हुए शशांक आसन में आएँगे। घुटनों को मोड़ते हुए एड़ियों पर बैठकर माथा ज़मीन से लगाएँगे। गत्यात्मक रूप से यह अभ्यास कर सकते हैं। कमर को लचीला बनाने वाला बहुत अच्छा अभ्यास है। पुनः श्वास भरते हुए भुजंगासन, पैरों का दबाव ज़मीन की ओर, कंधों का पीछे की ओर रहेगा। अभ्यास लगातार जारी रखें। इसी क्रिया को चार से पाँच बार करें। भुजंगासन का अभ्यास कमर दर्द के लिए, साइटिका के लिए सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के लिए, फ्रोजन शोल्डर की जिन्हें समस्या होती है, उन सभी समस्याओं के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। इसके आध्यात्मिक लाभ, शारीरिक लाभ, साथ ही साथ मानसिक लाभ, तीनों प्रकार के लाभ मिलते हैं इस अभ्यास को नियमित रूप से करने से। मानसिक शांति, तनाव मुक्ति, सभी प्रकार से प्रभावशाली अभ्यास, भुजंगासन। और आप कमर को और लचीला बनाने के लिए, एडवांस पोस्चर की ओर जाने के लिए, स्तर को और अच्छा बनाने के लिए इस प्रकार भी गत्यात्मक अभ्यास कर सकते हैं। पुनः पेट के बल वापस आ जाएँ। यहीं से धीरे से पेट के बल लेट जाएँ। इसी में हम विश्राम करेंगे। अर्धवासन में विश्राम करेंगे। यहीं से दोनों हाथों को कंधों के ठीक सामने की ओर फैला लिए, सिर की तरफ इस प्रकार माथा ज़मीन से लगा हुआ रखें। यदि आपको श्वास लेने में दिक्कत हो रही है तो उस कंडीशन में आप अपनी चिन ज़मीन से लगा सकते हैं। अर्धवासन का अभ्यास, जिन्हें कमर दर्द की समस्या रहती है उनके लिए यह विश्राम की स्थिति काफ़ी अच्छी है। और यहीं से एक और विश्राम का अभ्यास, मकरासन का अभ्यास हम बताएंगे। धीरे से कोहनियों को मोड़कर मकरासन के अभ्यास के लिए आएं। कोहनी को मोड़कर सिर को ऊपर उठाएं। कोहनी को मोड़कर दोनों हाथों को गाल पर रख लें इस प्रकार। कोहनियों को थोड़ा अंदर की ओर लेकर आएंगे, इसमें आपकी छाती उठती है। और आरामदायक स्थिति में सामान्यतः कई बार हम इस प्रकार इस स्थिति में जाते हैं तो यह अभ्यास काफ़ी अच्छा है, कमर दर्द में विश्राम देता है। जिनकी कमर में जकड़न रहती है पीछे झुककर करने वाले अभ्यासों में, तो यह अभ्यास काफ़ी लाभकारी अभ्यास है। यहीं से वापस आएंगे। पुनः माथे को ज़मीन की ओर रखें, हाथों को पीछे की ओर कर लें, सामान्य स्थिति में पोजीशन लेंगे। यहीं से अगला अभ्यास हम करेंगे शलभासन का अभ्यास। चिन ज़मीन से लगाकर रखें। ध्यान रहे जिन्हें हर्निया या फिर अल्सर की समस्या है वे इस अभ्यास को ना करें। हथेलियों को ऊपर आसमान की ओर रखें। हथेलियों की दिशा पलटते हुए ज़मीन की ओर न रखकर ऊपर की ओर रखें और हथेलियों को थाई जॉइंट के पास रखें। दोनों जंघाओं के अंदर आपको फिक्स करना है।
जिससे कि आपको आपके हाथों का प्रॉपर सपोर्ट मिल सके। अभ्यास के दौरान श्वास भरते हुए पहले आप एक एक पैर से करेंगे। बाएँ पैर के घुटने को बिल्कुल सीधा रखते हुए पैर को खींचते हुए ऊपर उठाएँ। ध्यान रहे, ठुड्डी आपकी ज़मीन से लगी हुई रहेगी, केवल आपको पैर को उठाना है। जितनी देर आप रोक कर रख सकते हैं, पाँच से दस सेकेंड, पंद्रह सेकेंड, तीस सेकेंड रोक कर रखें। श्वास छोड़ते हुए धीरे से वापस आएँगे। यहीं से दूसरे पैर से भी अभ्यास करना है। श्वास भरते हुए दूसरा पैर, दायां पैर पूरा ऊपर की ओर खींचें। ध्यान रहे, अंतिम स्थिति में आपका घुटना बिल्कुल सीधा रहेगा, पैर खींचा हुआ। यदि आप पहली बार यह अभ्यास कर रहे हैं तो आप एक एक पैर से कर सकते हैं। धीरे से वापस आएँगे। यदि आप नियमित अभ्यास करते हैं तो आप दोनों पैर से भी कर सकते हैं। दोनों पैर से अभ्यास करने में थोड़ा कठिनाई हो सकती है। धीरे से दोनों पैरों को श्वास भरते हुए ऊपर की ओर उठाएँ। हाथों से जंघाओं को ऊपर की ओर धकेलें। ठुड्डी ज़मीन से लगाकर रखें। यदि आप बहुत ज़्यादा पैरों को नहीं उठा पाते हैं तो हल्की पैरों के बीच दूरी भी आप बनाकर रख सकते हैं। हल्की दूरी रखें और अधिकतम ऊपर की ओर उठाने का प्रयास करते हैं। धीरे से वापस आएँगे और यहीं से पुनः मकरासन में विश्राम की स्थिति में आ जाएँ। पैरों को विश्राम दें। पैरों को खोलकर विश्राम की स्थिति में आए। पंजे बाहर की ओर, पैरों में हल्की दूरी बनी ही रहेगी, जिससे कि आपके दोनों पैर शिथिल हो सकें। शलभासन का अभ्यास साइटिका के लिए, कमर दर्द के लिए काफ़ी प्रभावशाली अभ्यास है। यह अभ्यास पैरों की जकड़न दूर करता है, हिप मसल्स पर काफ़ी अच्छा प्रभाव डालता है। साथ ही साथ पूरे शरीर का दबाव पेट की ओर आने की वजह से यह अभ्यास उदर की ओर रक्त के संचार को बढ़ाता है, परंतु जिन्हें हृदय रोग की गंभीर समस्या है वे इस अभ्यास को ना करें। जिन्हें बहुत ज़्यादा सफोकेशन महसूस होती है अभ्यास के दौरान या किसी भी योगासन में वे वापस आ जाएँ। पीठ के बल लेट कर किए जाने वाले अभ्यास करेंगे। धीरे से वापस आएँ और बाईं ओर करवट लेते हुए पीठ के बल लेट जाएँ। पहला अभ्यास हम करेंगे उत्तान पादासन।
हथेलियों का दबाव ज़मीन की ओर रखें। दोनों हाथ शरीर के बगल में रहेंगे। श्वास भरते हुए दोनों पैरों को सीधा उठाएँ। दोनों पैरों को श्वास भरते हुए घुटना सीधा रखते हुए अधिकतम उठाने का प्रयास करना है थर्टी डिग्री एंगल तक। अभ्यास दृढ़ होने पर आप चाहें तो पैरों को बिल्कुल सीधा करेंगे ऊपर की ओर 90 डिग्री। जंगा से ठीक सीधे हथेलियों का दबाव ज़मीन की ओर रहेगा। इस स्थिति में पाँच से दस सेकंड रुकेंगे प्रारंभिक स्थिति में। यदि नियमित अभ्यास करते हैं तो तीस सेकंड तक रुक सकते हैं। यह अभ्यास सामान्य कमर दर्द में भी किया जा सकता है, परंतु जिन्हें गंभीर कमर दर्द की समस्या है या कोई भी कमर से संबंधित समस्या है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की समस्या है, वे पूर्ण हलासन की स्थिति में नहीं जा पाएँगे। परंतु जो सामान्यतः अभ्यास कर सकते हैं उनके लिए अगला अभ्यास इसी में ही दोनों हथेलियों पर जोर देते हुए कमर को उठाकर पैरों को सिर के पीछे लाकर हलासन की स्थिति में जाते हैं। आप चाहें तो कमर को धीरे धीरे सपोर्ट के साथ आगे की ओर धकेलेंगे। आपके पंजे ज़मीन से लगने लगे, कमर पूरी ज़मीन से उठी हुई, कंधे खींचे हुए। शुरुआत में आप हाथों पर इस प्रकार सपोर्ट दे सकते हैं, हाथों से कमर को पकड़कर। यदि अभ्यस्त हो जाएँ तो आप हाथों को सीधा ज़मीन पर रख लें, हाथों को सीधा ज़मीन पर रख लें। यदि हाथ बहुत फैलते हैं तो आप उस कंडीशन में हाथों की उंगलियों को लॉक भी कर सकते हैं। अंतिम स्थिति हलासन की। हलासन का अभ्यास कमर को लचीला बनाता है, कंधों को लचीला बनाता है, उदर के अंगों की मालिश करता है। धीरे से हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएँ, हथेलियों पर दबाव देते हुए वापस आएँगे। कमर को आराम से नीचे लेकर आएँ उत्तान पादासन में। धीरे से यहीं से वापस आएँगे। शवासन की स्थिति में विश्राम करेंगे। पैरों को खोल लें, पंजों को ढीला रखें, हाथों को थोड़ा दूरी पर रखें। हथेलियाँ पलटकर अधखुली स्थिति में शरीर पूर्ण रूप से ढीला रखें। अगला अभ्यास कंधरासन का अभ्यास, जिसे सेतु आसन भी कहते हैं। धीरे से पैरों को मोड़ लें, जंघा के पास रखें, पैरों में हल्की दूरी बनाकर रखें जितनी सामान्यतः दूरी रहती है।
कोशिश करनी है कि हथेली, आप हथेलियों से एड़ियों को स्पर्श कर सकें। यदि संभव हो सके तो आप अपने दोनों एड़ियों को पकड़ लें, हल्का हाथों को कमर के नीचे रखते हुए, पैरों को खोलते हुए भली प्रकार पकड़ लें। यदि पकड़ में नहीं आते हैं, आपको लगता है कि आप इतना हाथों को आगे नहीं लेके जा सकते हैं, तो आप हाथों को केवल स्पर्श करा सकते हैं। श्वास भरते हुए आपको अपनी कमर को ज़मीन से ऊपर उठाना है। पूरा भार आपके कंधों पर, हाथों पर और पंजों पर रहेगा। पूरी कमर अधिकतम जितना आप उठा सकते हैं, कंधरासन में पूरा भार कंधों पर रहता है। जिनकी कुब निकल जाती है उनकी आकार को ठीक करने के लिए यह अभ्यास काफ़ी अच्छा अभ्यास है। जिनके कंधे काफ़ी झुके रहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। यह अभ्यास कमर को विश्राम देने के साथ साथ कमर को मजबूत बनाता है, लचीला बनाता है। वह लचीले बनाने वाले अभ्यासों के क्रम में काफ़ी आसान अभ्यास है, जिसमें कमर में कम से कम खिंचाव व अधिक से अधिक प्रभाव पड़ता है। यह नितंब व जंघाओं की मांसपेशियों को सबल बनाता है। धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस आएं। पैरों को सीधा कर लें, हाथों को सीधा कर लें। जो अभ्यास हम आपको बता रहे हैं यह एक से दो बार करके दिखा रहे हैं या अधिकतम पाँच से छः बार। आप इस अभ्यास के क्रम को बढ़ा सकते हैं, समयावधि को बढ़ा सकते हैं और अंत में शवासन में विश्राम करें। कम से कम पाँच सेकंड शरीर को ढीला रखते हुए अचेत अवस्था में पूरी सजगता शरीर पर, शारीरिक स्तर में हो रहे परिवर्तनों पर शरीर व मन शांत रखते हुए शवासन की स्थिति, विश्राम की स्थिति।